शुरुआत हुई थि ट्रेविश हैड की बदोलत ट्रेविश सेड़ ने बहुत ही त्रेचरा शुरुआत दी हैदराबाद को 24 वर ने 12 टन्就可以 सेड़ी डी ट्रेविश हैड ने और 23 वर और 13 वर यो अभिशेक शर्मा ने बहुती शांदार बैटिंग दोनों ने करके दिखाई दोनों ने 50 जड़ी और उसके बाद मोर्चा समाला एडम माकरम ने और हैंडरी कलासन उनका बखो भी साथ दित देते हुए मयांक अगरवाल जादा कुछ नहीं कर पाए उनके इलावा हैडरावाद के सबी बैटरन बहुत बड़िया बैटिंगर कर गए है ट्रैविस हैड की बासेटन की पारी अभिशेक शर्मा से हैंडरी कलासन अभी भी 15 वर में 30 पर खेलते हुए और 23 वर में 34 मारकरम खेलते हुए चार ओर का खेल बाकी 16 ओर का खेल हुआ है और 204 रन बोर्ड पर लग चुके हैं चार ओर में देखना होगा कितने रन ओर बना पाती है है एदरावाद के एक प्लेयर्स मफाक का को गेन मिली है आखरी ओर के लिए सत्रमा ओर डालने आए और पहली गेन वाइड डाल दिया है 215 लग चुके हैं बोर्ड पर और अभी भी 24 गेंदों खेल बाकी है देखना होगा आखरी 24 गेंदों में कितना स्कोर और बन पाता है मुंबाई इनियस के लिए एक पहुती खरावस्तिती मुंबाई इनियस काफी दिक्कत में दिखती हुई जो की 215 रन बोर्ड पर लग चुके हैं और 24 गेंदों खेला भी भी बाकी है तो कितना टार्गिट देंगे देखना होगा है दराबाद मुंबाई इनियस को बहुती विशाल काई लक्षे कि दर बढ़ते हुए कितने रन बना पाकी 23 बोर में देखना हुए कितने रन और बन पाएंगे 23 बॉल में आपको कितने रनों लगते हैं कमेंट में बताएं जरूर 23 बॉल में मुझे जैसा लगता है यहां से 64 रन तो बन जाएंगे जैसा की प्लेयर है एडम माकरम और हैंरी कलासन तो यह 270 से 208 सीरन बनाने को देखेंगे है एडराबाद एडम माकरम और हैंरी कलासन हैंरी कलासन का बढ़िया शोट और चवर रन बढ़िया चोका हैंरी कलासन का 16 बॉल में 34 पर पहुंच गए हैं हैंरी कलासन बढ़िया बैटिंग चलते हुए हैंरी कलासन की इससे पहले अभी शेक शर्मोर ट्राइल से फिफ्टी जड़ कर जा चुके हैं हैं हैदराबाद के लिए और हैंरी कलासन सोला वल में 34 पर केलते हुए जो की बहुत तक्री रेपुटेशन लेकर आए हैं इस T20 लीग में हैंरी कलासन T20 के बेस्ट बैट्समैन माने जा रहे हैं वर्ल्ड के बैट्स बैट्समैन हैं रिक लासन स्टाइक रेट के हिसाब से बहुत ही बड़ी है बैटिंग करते हुए सोला वल में 34 दो सोबीशन बोर्ड पर लग चुके हैं और अब भी बाइस गेन बाकी इस इनिंग्स में बाइस गेन में देखना हुआ कितने रन वर बन पाते हैं बहुत ही लाजवा बैटिंग और बहुत ही बड़े स्कोर की तरह बढ़ते हुए आई पेल का सारवादिक स्कोर आज क्रोस करने को देखेंगे हैद्राबाद की ये टीम बढ़िया बोल ये मफाक्का की हैं रिक लासन के आगे डोट बोल जो कि बहुत बड़ी बात हो गिया और ये डोट बोल मफाका से काफी प्रेशन में दिखते हुए पर बड़िया बोलिंग कर रहे हैं 16.3 और का खेल हुआ और 220 बन चुके हैं बोर्ड पर तीन विकेट के नुखसान पर अभी 21 गेंद का खेल बाकी 21 गेंद में देखना होगा कितने रन और बन पाते हैं 21 और आखरी पांच और में 200 की स्टाइक रेट से भी ज्यादा खेलते हैं जो कि उनका रिकोर्ड है देखना होगा बचे वी 21 गेंदे में कितने रन माते हैं कितने रन और 21 गेंद में बन पाएंगे और ये बहुत ही बड़ा हिट हैं रिक लासन से बोल जाते भी बहुत दूर तीसे तीयर में चोटर तीयर में फैक दिया बोल को हेंडरी कलासन ने छे रन के लिए और 18 बोल में 40 पर पहुंच गए हैं हेंडरी कलासन 226 बोड़ पर सो गेंदवा खेल हुआ है और 226 बन चुके हैं हैं हैदराबाद औरेंज आर्मी काफी खुश हैदराबाद की पर जो की उनको आज चोके चके बहुत देखने को मिले हैं बिल्कुल मन औरंजर होता हुआ हैदराबाद में क्राउड गा और इसी के लिए आये थे औरेंज आर्मी वाले और क्या परफोर्मेंस करके दिखाया है है हैदराबाद की टीम ने आज बहुती लाजवावी ये ब पर मुझूद है है हैं रिकलासन अठारा बोल में चालिस पर खेलते हुए और वाइड बोल मफाका से वाइड पर डाले जा रहे हैं दूर रखना जाते हैं रिकलासन से पर सामने तो आना ही है